Hello dosto Aj Ham बात करने वाले हैं redmi 9 power के बारे में। दोस्तों कुछ ही दिन पहले ये स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है और इसकी प्राइसिंग, इसकी स्पेसिफिकेशंस काफ़ी दमदार होकर आई है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस फोन की प्राइसिंग, इसकी स्पेसिफिकेशंस और हम लास्ट में बात करेंगे कि इस फोन को परचेस करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस फोन की मेन की हाईलाइटिंग फीचर, जो कि है 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और दोस्तों 6000 mAh की बैटरी। दोस्तों ये दोनों पॉइंट इसका प्राइमरी फीचर दिया हुआ है। अगर हम इसकी वेरिएंट और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इस फोन में आपको दो वेरिएंट मिलने वाला है, फोर जी बी का रैम, सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल मेमोरी जिसकी प्राइसिंग है 10,999। एक और वेरिएंट है फोर जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज जिसकी प्राइसिंग है 11,999, मतलब 11,000 और 12,000। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले और डिज़ाइन के बारे में। तो इस फोन में आपको देखने मिलेगा 6.53 इंचेस का फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले, IPS पैनल दिया गया है स्मॉल Waterdrop notch के साथ। और दोस्तों इस फोन में आपको गोरिल्ला ग्लास 3 प्लस का प्रोटेक्शन भी देखने मिलेगा। अगर हम इसकी डिजाइनिंग की बात करें तो इसमें आपको देखने मिलेगा पॉलीकार्बोनेट का बैक, एक बड़ा सा रेडमी का ब्रांडिंग दिया गया है, quad camera setup, LED flash दिया गया है। दोस्तों इस बार कैमरा का सेटअप काफी यूनिक सा डिजाइन करके बनाया गया है। अगर हम इसकी फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो राइट साइड में आपको देखने मिलेगा पावर बटन और फिंगरप्रिंट जो आपको एक साथ देखने मिलेगा। वॉल्यूम रॉकर की नीचे में आपको देखने मिलेगा type C port, speaker grill और 3.5 एम का ऑडियो जैक। ऊपर आपको देखने मिलेगा आईआर ब्लास्टर और प्राइमरी माइक। दोस्तों डिस्प्ले और डिजाइन के बारे में फ़ोन तो काफ़ी अच्छा दिया गया है क्योंकि इस प्राइसिंग में फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले आपको देखने मिलेगा और गोरिल्ला ग्लास 3 प्लस का प्रोटेक्शन भी दिया हुआ है। अगर हम बात करते हैं इसकी कैमरा के बारे में तो इसमें आपको देखने मिलेगा quad rear facing camera, primary camera दिया हुआ है 48 मेगापिक्सल का। दोस्तों काफ़ी अच्छा कैमरा दिया हुआ है इस प्राइसिंग रेंज में। सेकेंडरी कैमरा दिया हुआ है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए, थर्ड कैमरा दिया हुआ है 2 मेगापिक्सल मैक्रो के लिए और फोर्थ कैमरा दिया हुआ है 2 मेगापिक्सल डेप्थ शॉट के लिए। अगर Front Camera की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का आपको Front Camera दिया हुआ है। दोस्तों कैमरा के मामले में फ़ोन ठीक ठाक है क्योंकि दोस्तों प्राइसिंग और कैमरा के फीचर्स मतलब कैमरा के मेगापिक्सल काफ़ी अच्छा दिया हुआ है इसमें। दोस्तों अगर हम इसकी सॉफ्टवेयर की बात करें तो इसमें आपको देखने मिलेगा MIUI 12 Android वर्जन 10 के साथ। और अगर हम इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में आपको देखने मिलेगा Snadragon 662 जो कि एक octacore का Processor है। दोस्तों Processor और प्राइसिंग काफ़ी अच्छा मैच करता है क्योंकि 11,000 में Snadragon 662 काफ़ी अच्छा है दोस्तों, ठीक ठाक Processor दिया हुआ है। अब हम बात करते हैं इस फोन की की हाईलाइटिंग फीचर जो कि है इसकी बैटरी, 6000 mAh की बैटरी और दोस्तों 18 वाट का फास्ट चार्जर जो आपको बॉक्स में देखने मिलेगा, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। अब दोस्तों बढ़ते हैं इस फोन की कंक्लूजन की तरफ। अगर हम इसकी प्राइसिंग से कंपेयर करें, फोर जी बी का रैम, सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल मेमोरी जिसकी प्राइसिंग है 11,000, फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले, 48 मेगापिक्सल का कैमरा और 6000 mAh की बैटरी। तो दोस्तों इस प्राइस रेंज में फ़ोन काफ़ी ठीक ठाक है। दोस्तों Processor थोड़ा और हाई देना चाहिए था, क्योंकि 662 थोड़ा लो बजट सेगमेंट का Processor हो गया है आज के टाइम पे, कम से कम 665 तो देना चाहिए था। पर दोस्तों 662 भी ठीक ठाक है, octacore processor है, गेमिंग वगैरह आप आराम से कर सकते हैं। दोस्तों प्राइसिंग और फीचर्स के मामले में तो मैं बोलूँगा कि फ़ोन ठीक ठाक है दोस्तों, आप इस फ़ोन को परचेस कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। कुछ भी अगर सुझाव है या कुछ भी अगर सवाल है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपको कमेंट में जरूर रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय एंड जय हिंद।